मामले में इस बार करीब करीब 50-55 लाख मैट्रिक टन गेहूं खरीदा गया है, जबकि पहले की सरकार में यही खरीद मात्र सात या आठ लाख मैट्रिक टन हुआ करती थी, यानी करीब करीब सात आठ गुना किसानों से खरीदारी करके उनको सही दाम मिले, इसकी चिंता भारतीय जनता पार्टी योगी जी की सरकार ने की है। यही नहीं, ये जो खरीदारी की गई है ये ई उपार्जन यानी तकनीक के माध्यम से सीधे किसान से की गई है, जिससे बिचौलियों को हटाने में भी मदद मिली है। साथियों, ये बदलाव सिर्फ धान और गेहूं की खरीद में ही नहीं, बल्कि गन्ने की खरीद प्रक्रिया को लेकर भी परिवर्तन स्पष्ट दिख रहा है। इस सीजन का करीब सत्ताईस हजार करोड़ रुपए से अधिक का भुगतान किसानों को किया जा चुका है। इतना ही नहीं, पिछले बकाये में से भी करीब ग्यारह हजार करोड़ रुपए किसानों को दे दिए जा चुके हैं। मुझे बताया गया है कि चीनी मिलों पर जो बकाया है उसको भी जल्द दिलवाने का प्रयास योगी सरकार कर रही है। मुझे ये जानकर भी खुशी हुई कि यूपी सरकार ने पहली बार आलू खरीदने का भी फैसला लिया है। इससे निश्चित तौर पर उन किसानों को लाभ मिलने वाला है जिनको आलू का उचित मूल्य मिलने में समस्या आती थी। साथियों, यूपी में हो रहे ये प्रयास केंद्र सरकार की उस प्रतिबद्धता का हिस्सा है जिसमें गांव और किसान हमारे आर्थिक चिंतन का एक प्रखर हिस्सा बने हैं। हमारा ये स्पष्ट मत है कि किसान को कोई आगे नहीं लाता, ये भ्रम है कि कोई किसान को आगे लाता है, बल्कि ये हमारा किसान है जो देश को आगे ले जाता है।
यही कारण है कि सरकार कृषि और किसान से जुड़ी समस्याओं पर टुकड़ों में काम करने की पुरानी सोच के बजाय अब पूरी समग्रता से काम कर रही है। हमारा ध्यान किसानों की छोटी छोटी मुश्किलों को दूर करने पर है। साथियों, साल 2022 तक जब आजादी के 75 साल होंगे, देश के किसान की आय दोगुनी हो, इसके लिए सरकार संकल्पबद्ध है। किसानों की आय बढ़ाने के लिए कम लागत अधिक लाभ, इस नीति पर चलते हुए खेती में वैज्ञानिक तरीकों का अभूतपूर्व समावेश किया जा रहा है। बीज से लेकर के बीज से लेकर के बाजार तक की एक मजबूत व्यवस्था देश में तैयार की जा रही है। मिट्टी की सेहत से लेकर मंडियों में सुधार को लेकर अनेक कदम उठाए जा रहे हैं। देश भर में करीब 16 करोड़ से अधिक सॉइल हेल्थ कार्ड किसानों को दिए जा चुके हैं, जिसमें से करीब तीन करोड़ अकेले Uttar Pradesh में बांटे गए हैं, Uttar Pradesh के किसानों को बांटे गए हैं। इससे किसानों को ये तय करने में बड़ी आसानी होती है कि उनकी जमीन कौन सी फसल उस मिट्टी के लिए उपयुक्त रहेगी और कौन सा फर्टिलाइजर कितनी मात्रा में डालना जरूरी है। साथियों, मिट्टी की गुणवत्ता के साथ साथ इसकी उपजाऊ शक्ति को बनाए रखने के लिए ऑर्गेनिक फार्मिंग को प्रोत्साहन दिया जा रहा है। वेस्ट से जो खाद बनती है उसके अधिक उपयोग के लिए किसानों को प्रेरित किया जा रहा है। लेकिन देश की आवश्यकताओं के हिसाब से उत्पादन भी हो, इसके लिए यूरिया जैसे फर्टिलाइजर की पर्याप्त उपलब्धता भी सुनिश्चित की गई है। वहीं सिंचाई की व्यवस्था को भी मजबूत किया जा रहा है। बड़े सिंचाई प्रोजेक्ट्स के अलावा सिंचाई की नई तकनीक को भी बढ़ावा दिया जा रहा है। पर ड्रॉप मोर क्रॉप, एक एक बूंद से फसल को कैसे फायदा मिला, पर ड्रॉप मोर क्रॉप के लिए किसानों को प्रोत्साहित किया जा रहा है। ड्रिप इरिगेशन, स्प्रिंकलर इरिगेशन यानी टपक सिंचाई, सूक्ष्म सिंचन पद्धति जैसे वैज्ञानिक तरीके हमारी सिंचाई व्यवस्था का हिस्सा बन रहे हैं। इजराइल को तो सिंचाई के नए तरीकों में महारत हासिल है, वहीं जापान भी कृषि से जुड़ी तकनीक के मामले में बहुत व्यापक काम कर रहा है। लिहाजा इस कृषि कुंभ का पार्टनर होने के नाते आप सभी को, पूरे देश को इन दोनों देशों की विशेषज्ञता का लाभ मिलने वाला है। साथियों, इसके साथ साथ हम बिजली और डीजल पर चलने वाले पंपों को सोलार पंप में बदलने की तरफ तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। इन व्यवस्थाओं के अतिरिक्त सिंचाई का बहुत बड़ा साधन हमारे पंप है, लिहाजा इसकी तरफ भी बहुत बड़ा प्रयास हो रहा है। बिजली या डीजल पर चल रहे इन पंपों को सूर्य ऊर्जा से चलने वाले सौर पंपों से बदलने का एक व्यापक अभियान चल रहा है। इसके तहत आने वाले चार वर्षों में देश भर में करीब 28 लाख किसानों को खेतों में सोलार पंप लगाने का अभियान है। इससे किसानों को एक तो मुफ्त बिजली मिलेगी, दूसरा जरूरत के अतिरिक्त जो बिजली पैदा होती है उसको वो बिजली वितरण कंपनियों को बेच भी पाएंगे। साथियों, एक समय था कल जो हमारा किसान अन्नदाता था वो आज ऊर्जादाता भी बनने की संभावना पैदा हो गई है। वो अन्नदाता भी है, अब ऊर्जादाता भी बन जाएगा। साथियों, इस अभियान से किसानों के जीवन में कितना परिवर्तन आ रहा है, इसका साक्षी मैं कुछ दिन पहले जब गुजरात गया तो मुझे वो देखने को मिला। वहां एक गांव में कुछ किसान परिवारों ने मिलकर के खेत के अंदर ही सोलार पैनल और सोलार पंप से काम शुरू किया।
सूर्य किरणों से बिजली पैदा करना शुरू किया। उससे अपना खेत का काम चलता था, पंप चलता था। इससे उनकी अपनी जो बिजली की जरूरत थी, खेत में जो जरूरत थी, खेत में जो घर था उसमें जरूरत थी, वो तो पूरी हो गई, लेकिन साथ साथ वो बिजली बेच करके एक साल में पचास हजार रुपये प्रतिवर्ष बिजली बेच करके कमाना शुरू कर दिया। साथियों, विज्ञान का सीधा लाभ किसान को मिले, इसके लिए सरकार ने गंभीर प्रयास किए हैं। किसानों और वैज्ञानिकों से, अनुसंधान केंद्रों से सीधे जोड़ने का काम किया जा रहा है, ताकि जो भी नई खोज खेती से जुड़ी हो, बीज से जुड़ी हो, उसकी सही जानकारी कम से कम समय में किसान तक पहुंच सके। इसके लिए देश भर के लगभग 700 कृषि विज्ञान केंद्रों को भी बहुत बड़ी भूमिका दी गई है। खेती पर रिसर्च से जुड़े आधुनिक संस्थान तैयार किए जा रहे हैं। वाराणसी में बन रहा राइस रिसर्च सेंटर पैडी पर काम कर रहा है, चावल पे काम कर रहा है। इसी दिशा में एक बड़ा प्रयास भी है किसान की पैदावार का अधिक दाम दिलाने के लिए वैल्यू एडिशन के लिए भी बड़े कदम सरकार ने उठाए हैं। मूल्य वृद्धि कैसे हो, फूड प्रोसेसिंग सेक्टर में सो सौ प्रतिशत एफडीआई का फैसला सरकार ने लिया है। और हम भी जानते हैं कि टमाटर बेचे तो सस्ते में जाता है, लेकिन टमाटर का सूप सॉस बना करके बेचे और वो भी बॉटल में भर करके अच्छे ढंग से बेचे तो ज्यादा मिलता है। कच्चे आम का कम पैसा मिलता है, लेकिन कच्चे आम का अचार बना करके बेचे तो ज्यादा पैसा मिलता है। हरी चीनी मिर्ची बेचे तो कम पैसा मिलता है, लेकिन लाल चीनी का मिर्ची का पाउडर बना करके बेचे तो ज्यादा पैसा मिलता है। ये है वैल्यू एडिशन, ये है मूल्य वृद्धि। और इसके अलावा सरकार ने बजट में टमाटो, ओनियन और पोटैटो यानी टमाटर, प्याज और आलू की पैदावार से जुड़े वैल्यू एडिशन के लिए 500 करोड़ रुपए की राशि से टीओपी टॉप योजना का भी ऐलान किया है।
इससे भी यूपी के आलू किसानों को काफी लाभ मिलेगा। इससे कृषि क्षेत्र में निवेश के रास्ते खुले हैं, जिसका बहुत बड़ा लाभ Uttar Pradesh को हो रहा है। मुझे बताया गया है कि यूपी इन्वेस्टर समिट में फूड प्रोसेसिंग सेक्टर यानी कृषि उत्पादन सेक्टर में मूल्य वृद्धि के काम में करीब 16,000 करोड़ रुपए के निवेश के प्रस्ताव आए थे। इससे साढ़े तीन हजार करोड़ की चौथ परियोजना का लोकार्पण भी हो चुका है। साथियों, ये तो वो काम है जो खेती को लाभकारी बनाने के लिए किए जा रहे हैं। इसके अलावा दूसरे माध्यमों से भी किसानों की आय बढ़ाने के प्रयास हो रहे हैं। ग्रीन रिवॉल्यूशन के सफल प्रयोग के बाद अब हम white revolution, sweet revolution, blue revolution जैसे नए रास्तों पर निकल पड़े हैं। दूध उत्पादन हो, शहद का उत्पादन हो, अंडा या मछली उत्पादन हो, देश नए नए रिकॉर्ड बना रहा है। दो दिन पहले ही भारत सरकार ने मछली उत्पादन से जुड़े किसान परिवारों को, मछुआरे भाई बहनों के लिए एक बहुत बड़ा फैसला लिया है। सरकार ने साढ़े सात हजार करोड़ रुपए के एक नए फंड को मंजूरी दे दी है। साथियों, कृषि क्षेत्र कुंभ, इस कृषि कुंभ में मौजूद आप सभी किसान, खेती से जुड़े एक्सपर्ट्स, वैज्ञानिक भारत की अर्थव्यवस्था का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, क्योंकि आप जो कुछ भी कर रहे हैं उसका आने वाले समय में तेजी से बढ़ते हमारे आर्थिक सामर्थ्य पर बहुत बड़ा असर होने वाला है। मेरी आपसे अपेक्षा है कि इस कृषि कुंभ में किसानों के साथ बैठकर खेती से जुड़ी तकनीक पर और गहन मंथन हो। खाद का उपयोग कैसे कम हो, पानी का उचित उपयोग कैसे हो, फसल के भंडारण की तकनीक बेहतर कैसे हो, रोबोट और ड्रोन जैसी तकनीक का खेती में प्रभावी उपयोग कैसे किया जाए, ऐसे अनेक विषय पर जिन पर अधिक कार्य करने की जरूरत है। इसके अलावा पराली को जो एक वेस्ट के रूप में देखा जाता है, उसे भी नई तकनीक के माध्यम से वेल्थ में कैसे बदला जा सकता है, कचरे को भी कंचन बनाया जा सकता है। खेत के अंदर कोई चीज निकम्मी नहीं होती है, फसल के पहले भी नहीं, फसल के बाद भी नहीं। हर खेत की हर चीज सोना होती है। बस किसान अगर जौहरी की तरह उसका उपयोग कर ले तो उसके खेत की एक भी चीज बेकार नहीं जाएगी। कचरा भी कंचन बन सकता है, वेस्ट में से वेल्थ क्रिएट हो सकता है। इस पर भी और व्यापक तरीके से काम करने की जरूरत है। सरकार अभी पराली जलाने से रोकने के लिए किसानों को मशीनों के लिए 50 से 80 प्रतिशत तक की छूट दे रही है, लेकिन हमें तकनीक आधारित कुछ ऐसे ठोस उपायों की तरफ बढ़ना होगा जिससे हमारे किसान भाइयों के सामने पराली जलाने की मजबूरी खत्म हो जाए और इससे पर्यावरण की भी रक्षा हो। मुझे विश्वास है कि आने वाले तीन दिनों के दौरान कृषि को लाभकारी बनाने के लिए इन विषयों पर और इनमें वैल्यू एडिशन कैसे हो, इस पर आप चिंतन करेंगे। विशेष रूप से यूपी के अलग-अलग जिलों में वहां की जरूरत के हिसाब से कैसे नए प्रयोग किए जा सकते हैं, इस पर भी चर्चा करेंगे। ये कृषि कुंभ यूपी के साथ-साथ पूरे देश की कृषि व्यवस्था को नई दिशा देगा। इसी कामना के साथ एक बार फिर आप सभी को बहुत-बहुत शुभकामनाएं, बहुत-बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद माननीय प्रधानमंत्री जी।
तो प्रधानमंत्री Narendra Modi को आप सुन रहे थे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए, वो संबोधित कर रहे थे कृषि कुंभ 2018 को।
से उर्वरा शक्ति उसकी बढ़ाई जाए और किस तरह से खाद का उपयोग किया जाए, ये सब किस तरह से किया जाए, इसको लेकर के यहाँ पर महत्वपूर्ण चर्चा होगी, जिसका काफी फायदा न सिर्फ Uttar Pradesh को मिलेगा बल्कि पूरे देश को मिलेगा।
तमाम मसलों पर बातचीत की, तमाम विषयों पर बातचीत की। किसानों की दिशा दशा कैसे बदलनी है, प्रधानमंत्री मोदी ने इस विषय पर चर्चा की। उन्होंने कहा कि देश के हर किसान को आगे आना है और किसानों की आय दोगुनी करने के मसले पर भी प्रकाश डाला प्रधानमंत्री मोदी ने।
और यहाँ पर हम एक थोड़ा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद खबरों का सिलसिला जारी रहेगा।
और किसान लगातार किस तरीके से जागरूक हो रहे हैं, नई तकनीकों की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, इन मसलों पर भी प्रधानमंत्री मोदी ने चर्चा की।